चन्नी jijना सुई शेका कहा टेरे सिर में एक छेद है चन्नी सीर में तुर भोड़ केसिन यही से दे बयाँ तो सुई ने कहा मेरे शिर में तो ये खिचे दे पर पैण देशाज ए मेरे पेट में तो छे दी besh deter मतलब समझे कि दोस्रों की भूलों को लजानाज करना श्यको परिवार में सुगून चाहिए, परिवार में सद्वाउ चाहिए, परिवार में प्रिशनता चाहिए, एक छोची शिपात को थ्यान रखो अग्वान महामी ने कहा सम्यक दृष्टि बनो हमेख दृष्टिया ने हंस दृष्टि हंस के बारे में कहा जाता है दूद पानी मिला कर रख दो हंस दूद दूद पी लिया करता है पानी-पानी छोड़ दिया करता है कि है एकि इस तरह इस देश्ट के मा पुर्षों ने कहा कितना भी गरिव हो और कितने वी गरीब की जोपरी क्यों ना हो यह पर गरीब की जोपरी में भी गरीब से गरीब स्क् reproductive में विएक गजोपडी में भी कम कम एक सोगा जरूर होगा घिए किसी तर से पापी से पापी हाद्मी में भी इन एक सद्गण जरूर होगा शीशी में अगर डाट हो तो शीशी का अंदर का जो पधारत है वो सुरक्षित रहता है धकन अगर शीशी में डाट हो तो अंदर का पधा तो सुरक्षित रहता है अगर बच्चों के उपर मावाव की डाट हो तो बच्चों का जीवन भी सुरक्षित रहता है बच्चों से कहूंगा अगर कभी तुम्हारे माबाप डांट दे माबाप की डांट का पुरा मत मानना वालकि ये सोचना गल्ती करने पर माबाप नहीं डांटेंगे तो फिर और कौन गल्ती करने पर ये सोचना कि विचार अपने दिल दिमाग में लाना कि गल्ती करने पर माबाप नहीं डांटेंगे तो और कौन डांटेगा पिछले दुनों विदानसभा में शंबोधन देने के लिए में गया मैंने विदानसभा के उशंबोधन में जो मेरे जान जन प्रतिनीती बैठेते मैंने कहा विशंत और नेता दोनों भाई-भाई हैं क्योंकि दोनों पर ही शमाज सुधार की बहुत बड़ी जुम्मिदारी हैं तो मैंने कहा कि मैं भाई-भाई हूं और फर ये में बताया है कि राम का भाई लक्षमन तो हो सकता है डाउंड नहीं हो सकता है कि मैंने ये भी कहा कि कि भाई बला तो हो सकता है कंश नहीं हो सकता इतना भी निवेजन मैंने कि गुष्षा नहीं करना और छुप रहना किसी को जवाब मत देना को लेपिताजी मैं करूंगी और भाब को अश्मस्षन दे करके सस्राल पहुंची सस्राल पहुंच गई सस्राल के किसी सदस्ष ने उसकी तरफ आँख उठा करकि मिन नहीं देगा लिकने उसे बुरा नहीं लगा क्रोध नहीं आया क्योंकि एक मैना कि साथ ना करना थी किसी न देखा नहीं किसी न बात के लिकने उसे न किसी पर क्रोध नहीं किया बाब ने कहा था एक मैना क्रोध नहीं करना चुप रही काम काज में लग गई अगले दिन सुबह जल्दी उठी और उठकरके अपनी सास के सामने जाकर सास के चरन चुए और कहा मा जी मुझे आशिरवाद दो आज का दिन प्रेम से सांती से वितीत हो सास ने देखा पाउँ चु रही है इसको क्या हो गया आज के लगी महिलाओं को कभी अपने सास के पैर चुने की नौमत आ जाए तो देखना कैसे पाउँ चुते घर में साधी हो विवा हो कोई प्रशंग हो और बहु को सास के पाउँ चुना हो तो पाउँ नहीं चुती गुठना चुती है पाउँ चुने के लिए तो जुगना पड़ेगा ना जादा जुखेंगे तो कमर में दर्दूए ना पाउँ चुते गुठना चुते अरे पाउँ हम किसी के इसलिया चुते संद के चरण हम इसलिया चुते हैं कि हम निवेदन करते हैं गुरुदे गुरुदे उसे के गुरुदे जो चरण में आचरण है आपके चरण में जो आचरण है वो आचरण मेरे जीवन में भी आ जाए इसलिया हम चरण बंदना करते हैं लेकिन जब कोई बहु गुठने च तो बुजूर्गों के गुटने में शिवार दर्द के और क्या होता बुलो मुझे लगता वो कह रही कि आपके गुटने में जो दर्द है वो मेरे पास नहीं चरन मैं लोगों से कहता हूँ आप शुभावड करके अपने गुरु को अपने माबाप के प्रणाम करजे क्योंकि मेरा अपना मानना है कि जो माबाप के चरनों में अपने घुटने टेकता है फिर उसे दुनिया में कहीं घुटने नहीं टेकना पड़ते हैं सुभे बहु उठी जल्दी उठी मैलाओं से निवेदन करूंगा आप शुरु दैसे पहले विश्तर छोड़ दीजी गर की लक्षमी सुरु दैस के साथ ही विश्तर छोड़ दे लक्षमन थोड़ी देर से उठेगा चल जाएगा कुण बूलो मजा गए बहुत बहिमान हो तुम लोग लक्षमन लक्षमन थोड़ी देर से उठेगा चल जाएगा लेकिन घर की लक्षमी सुरु दै के साथ ही विश्तर छोड़ दे जिन घरों में लक्षमन के साथ लक्षमी भी देर सुबह तक पड़ी लाइती है उन घरों की असली लक्षमी रूट करके चली जाया करती है सुबह आप जल्ली उठिए बहुर सुबह जल्ली उठिए सास के पास गई चरण श्मस किये और कहा मा जी मुझे आशिए पानी की विवस्ता करके रखिये पता नहीं कफ साथ सर्किट हो जाए और घर में आग बोलो अपने अपने घरों में जल की विवस्ता करके रखिये परोशी से यह उमीद मत रखिये आपके घर में आग लगेगी तो वो पानी लेके दोड़ेगा वो तो तैयार बेटा है कब आग लगे और में पेट्रोल लेके जाऊंगा आज का परोशी बहुत बहिमान है अरत का परोशी कितना बहिमान है अरत का परोशी बहुत बहुत माने शेलेने के दनों का गुजारेश होगे आप सब लोगों से बहुत जाता स्षीक है और जानने की जरूरत नहीं है आज जब आप यहां पर आये हैं एक ही बात को दिल में गाण बांद करके जाना आग का जबाब आग से नहीं पानी से देंगे ग्रोध का जबाब ग्रोध से नहीं शान्ती से देंगे जीमन के लिए जीमन के परिवर्तन के लिए जीमन के शमर्दी के लिए इतना बिनम रानोत और निवेदन जो मात पून है उसे याद रखें और ये एक और संदेश आप सबसे निवेतन करना चाहूंगा कि लड़ लेना, जगड़ लेना, पीट जाना, पीट देना किसी जैनमुनियों से जैनमुनियों से ऐसे उपदेश की आप अपपेच्छा नहीं कर सकते लेकिन मैं कह रहा हूं, लड़ लेना, जगड़ लेना, पीट जाना, पीट देना मगर बोल चाल बंद मत करना लड़ लेना, जगड लेना, पिट जाना, पिट देना, अगर बोल चाल बंद मत करना, क्योंकि बोल चाल बंद करते ही, शुलय के सारे दर्वाजे बंद हो जाया करते हैं। और हम क्या करते हैं, सबसे पहले, अगर किसी से जगड़ा हो जाये, तो हम बोलते हैं, कसम काता हूँ, अब तेरे से कभी जिन्दगी में बात नहीं करूँगा। कसम काता हूँ, आप तेरे दर्वाजे कभी ढूंकूँगा नहीं, कसम काता हूँ, आप तेरे दर्वाजे कभी पानी पीने नहीं आओँगा। ओ बबा, कैसा चलेगा, कैसे चलेगा, छोटे बच्चे दिन में दस वाल लड़ते, जगड़ते हैं, लेकिन बच्चे बैर नहीं पालते। फिरोद बुरा नहीं है, बैर बुरा है, फिरोद बुरा नहीं है, महापुर्शों के गरों में भी लाज जगड़े होते थे, अगर नहीं होते थे, तो केके और मंतरा के बीच में जो हुआ, प्रामची के गर में लाज जगड़े होते थे, अगर नहीं होते थे, तो केके और म अगर नहीं होते थे तो कोलों परपनों के बीच में जो हुआ, वो क्या था? अगर नहीं होते थे, तो भरत बाहुबली के बीच में जो हुआ, वो क्या था? लड़ाई जगड़े होंगे.